Hello student, welcome back to our YouTube channel NB creator. तो आज हम इस वीडियो में बात कर रहे हैं, देखिए B.Ed द्वितीय सेमेस्टर जो आपका सेकंड सेमेस्टर है। अब इसमें काफ़ी कंफ्यूजिंग रहती है बच्चों को, क्योंकि फर्स्ट सेमेस्टर तक जितने भी स्टूडेंट रहते हैं मैथ वाले, बायो और आर्ट और कॉमर्स वाले, ठीक है ना, सभी के लिए एक से पेपर रहते हैं और हर चीज़ एक सी रहती है। बट जैसे ही वो सेकंड सेमेस्टर में प्रवेश करते हैं, फर्स्ट सेकंड एक सा रहता है और थर्ड और फोर्थ पेपर आपके चेंजेस हो जाते हैं, वो आपके उस हिसाब से रहते हैं जिस हिसाब से आपने ग्रेजुएशन की है, ठीक है ना। तो इस वीडियो में हम आपको पूरा बताएंगे, तरीके से बताएंगे किस तरीके से कैसे आपके पेपर होने वाले हैं, कैसा आपका Syllabus रहेगा, किस तरीके से आपको पढ़ना है। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और इसकी हम एक Playlist बना देंगे ताकि आने वाले टाइम में हम इसके आ, आ, पर पर पेपर की जैसे अधिगम और शिक्षण, लर्निंग एंड टीचिंग है, तो इसका अलग से हम एक टाइटल बना के अलग से वीडियो बनाएंगे, उसमें Syllabus, उसके important क्वेश्चन और जो भी एग्जाम में पूछे जाते हैं पुराने पेपर, ठीक है ना, सारे हम इसके ले लाकर आपको रख देंगे, ठीक है। तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कर लेना। तो चलिए हम सबसे पहले बात कर लेते हैं इनके पेपर के बारे में, क्या-क्या आपके हमारे यहाँ पर पेपर होने वाले हैं। तो पेपर के बारे में बात कर लेते हैं। पहला पेपर जो आपका रहेगा bed 2nd semester का, वो रहेगा लर्निंग एंड टीचिंग, ठीक है ना। इसको बोलते हैं अधिगम और शिक्षण। इसमें आपको क्या-क्या पढ़ने को पढ़, मिलेगा वो हम आपको बता ही देंगे। और जो आपका दूसरा पेपर रहेगा लैंग्वेज अक्रॉस the curriculum, ठीक है ना। जी आपका फर्स्ट सेमेस्टर में यहाँ पर था चाइल्डहुड एंड डेवलपमेंट, और सेकंड पेपर आपका language across the curriculum part first, यहाँ पर आपको सेकंड पढ़ने को मिलेगा पाठ्यक्रम की भाषा पार सेकंड, ये आपका पेपर सेकंड रहेगा। और दोनों पेपर आपके सेम रहेंगे math students, bio students, art और कॉमर्स वालों के लिए। बट जैसे ही आप थर्ड पेपर में प्रवेश करते हो, आपका पेपर थर्ड स्टार्ट होता है, ठीक है ना, यहाँ से आपके चेंजेस होने लगते हैं पेपर, ठीक है। जैसे जिन्होंने बीएससी किया है मैथ और बायो से, तो उनको आपको पढ़ना, पढ़ने को मिलेगा third paper teaching of physical science, ठीक है ना, भौतिक विज्ञान शिक्षण। और जिन्होंने बीए किया है और उनको लेना पड़ेगा टीचिंग ऑफ सोशल साइंस। और कॉमर्स वाले student third paper teaching of commerce यानी व्यापार में शिक्षण, जिसका हिंदी में बोले भौतिक विज्ञान शिक्षण, सामाजिक विज्ञान शिक्षण और व्यापार में शिक्षण। तो ये, ये आपका थर्ड पेपर होने वाला है। और जहाँ पर हम पेपर फोर्थ के बारे में बात करते हैं तो इसमें भी ये अलग-अलग पेपर देखने को मिलेगा। जैसे ये बायो वाले स्टूडेंट हैं तो टीचिंग ऑफ बायो, यहाँ पर जैविक शिक्षण, टीचिंग ऑफ मैथ गणित शिक्षण, टी और आर्ट और कॉमर्स के लिए तीन पेपर रहेंगे ऑप्शनल, यहाँ पर आपको एक चॉइस करके चलना, चलना पड़ेगा। टीचिंग ऑफ हिंदी, इंग्लिश, संस्कृत। तो आप किसी एक को चॉइस कर सकते हो, हिंदी, इंग्लिश या संस्कृत। तो आपके यहाँ पर चार पेपर होने वाले हैं। तो इस तरीके से आपके सेकंड सेमेस्टर, द्वितीय सेमेस्टर में आपको चार पेपर देखने को मिलेंगे। जैसे आपका जैसे अधिगम और शिक्षण, ठीक है ना, वन मिनट, जैसे इस तरीके से अधिगम है शिक्षण, यहाँ पर टीचिंग एंड लर्निंग। तो आप जैसे लॉन्ग आंसर में आते हैं तो आप इनके एक लिख लिख के थोड़ा ट्राई कीजिएगा जिस तरीके से लिखें, ठीक है ना। ऐसे क्या क्या होता है अधिगम एक मानसिक प्रक्रिया है जिसके द्वारा व्यक्ति परिपक्वता की ओर आगे बढ़ते हुए अपने अनुभवों का लाभ उठाते हुए व्यवहार में परिवर्तन तथा परमार्जन करता है। कौन कौन सी यह प्रक्रिया जन्म से लेकर मृत्यु तक चलने वाली प्रक्रिया है। सभी प्रकार के व्यवहार में होने वाले परिवर्तन सीखना नहीं कहा जाता है, जैसे थकान, बीमारी, डर है, दवा, परिपक्वता आदि से व्यवहार में परिवर्तन अधिगम की श्रेणी में नहीं आते। मतलब अधिगम क्या होता है, हम चीज़ का अध्ययन करते हैं, ठीक है ना। जैसे अधिगम प्रक्रिया में रुचि, प्रेरणा, वातावरण आदि का विशेष स्थान होता है। इंटरेस्ट, मोटिवेशन, एनवायरनमेंट, हमें किसी चीज़ को पढ़ने में इंटरेस्ट होना चाहिए, प्लस उस चीज़ हमें अधिगम कब कर पाएंगे, जब हमें उस, जैसे हम आ, कोई चीज़ मैथ है, मैथ कब लगा पाएंगे, जब हम उस सवाल को आता हो। आता कैसे हो, जब उसमें हम अच्छे से इंटरेस्ट हो, फिर मोटिवेशन मिले, हाँ पढ़ने को अच्छा है, फिर हमें उस तरीके का वातावरण भी मिलना चाहिए। तो इसी प्रकार से लर्निंग होती है, इनकी क्या विशेषताएं होती हैं, ठीक है ना। फिर होता है कैरेक्टर ऑफ लर्निंग की विशेषताएं, फिर है आपका अधिगम को प्रभावित करने वाले कारक। तो इस तरीके से आपको टीचिंग एंड लर्निंग को देखने को मिलेगा। पियाजे की मानसिक व्यवस्थाएं काफ़ी ज़्यादा पूछी जाती हैं, ठीक है ना। यूनिट सेकंड में आपको रोल मॉडल, इस तरीके से हम आगे चलेंगे ना तो हम इनके अलग अलग वीडियो बनाएंगे। तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और जी काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है थॉर्नडाइक का सिद्धांत, ठीक है ना, किसमें भूखी बिल्ली पर इन्होंने प्रयोग किया था, कैसे, जिसमें सीखने का संबंध, संवादवाद का अनुवादी सिद्धांत, प्रश्न और भूल का सिद्धांत, पावलोव का शायद गार्डनर का बहुविधि सिद्धांत, ठीक है ना। यहाँ पर कौन कौन से बालक होते हैं मोहम्मदी, यहाँ पर जैसे आ, ये फिजिकल साइंस में हिंदी शिक्षण के बारे में, तो इनके तरीके से हम बता देंगे किस तरीके से आपको पढ़ना है, कैसे पढ़ना है। तो इस वीडियो में इतना ही देखते हैं, फिर नेक्स्ट वीडियो में आपको हम और इनके पाठ योजना, लेसन प्लान के बारे में भी हम डिस्कस कर लेंगे, क्योंकि जो मैथ के स्टूडेंट होते हैं उनको एक लेसन प्लान पेपर में आता है लॉन्ग आंसर के रूप में, किस तरीके से आपको लिखना है, कैसे सीखना है। देखो इस तरीके से बिल्कुल बेहतरीन राइटिंग में, तो पेपर में नंबर भी अच्छे मिलते हैं और आप इन्हें अच्छे तरीके से भी समझ पाते हो, ठीक है ना। तो चलिए वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए, ख्याल रखिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और अपडेट रहिएगा, ठीक है ना। और भी हम वीडियो लाते रहेंगे। कमेंट बॉक्स में शेयर कीजिएगा जो भी आपको चाहिए हो। धन्यवाद।